छलो, welcome, yes, हम देखते हैं, transaction एडि की सतरीके से निकलता है, बहुत बार प्रोब्लम आता है, हमें कि transaction आईडि समझमनी आता है और हमेशा transaction आईडि पूछा जाता है कि transaction आईडि भेजो, ओके, तो सबसे पहले आपको बैलेंस में जाना है, जैसे आपका हिस्ट्री है, ओके हिस् तो यह ट्रांजेक्शन डिटेल का यह जो है ना यह फोटो हमेशा के लिए ध्यान रखे कि यह हमें लगता है मैं आपको एक पेन के माध्यम से बताता हूं कभी भी ट्रांजेक्शन आईडी यह जो गोल राउंड में आपको दिखाई दे रहा है ट्रांजेक्शन डिटेल यह भेजना जरूरी है ओके यस तो यह देखा हमने फोन पे वाला अब जाते हैं गूगल पेपर ट्रांजेक्शन आइडी किस तरीके से चेक करें तो यह गूगल पेपर गया हम ओके आपने कभी भी चार दिन पहले एक महीने पहले भी आगर आपने क्याश बेजा हो तो उसका ट् ट्रांजेक्शन हिस्ट्री में चले गए आप देखो यहां पर हमंगी मैडम का प्लिक करते हैं यहां पर ट्रांजेक्शन डिटेल्स कहां दिखाई दे रहा है यहां पर स्क्रिंशॉट मैंने निया एक पेंट के माध्यम से देखो यहां पर यह ट्रांजेक्शन आइडी श transaction ID ओके यह हमें भेजना होता है ओके अब जन्रली देखो बहुत सारी ओमन का क्या होता है कि क्या यह देखो भी यहां पर एक्जामपल लेते ओके देखो अब यह आया है यह पास्ट रुपए सेंट तो यह transaction ID इसमें ही नहीं तो कुछ नहीं बता चलता है कि आपने यह transaction ID कब बेजा है ओके जब आपका transaction ID मैंने बताया उस तरीके से आप बताओगे तो बिल्कुल बात तक क्लियर हो जाएगी और यह यानि record लेने में भी तुरन तो साफ हो जाता है कि जैसे transaction ID से quick यानि दो सेकंड में आपका बता चलता है लेकिन अभी यह 500 रुपए बहुत सारे लिडर पास्ट पास्ट भी बेजते तो समझ में नहीं आएगा ना कि यह आपने भेजा या किसी और ने भेजा यह confirm नहीं होत